दोस्तों आज की वीडियो में आपको इताओं कि बहुत ही सुंदर बैक नेक रियान कैसे बना सबस्क्राइब किजी स्टिचिंग के लाज चैनल बेल आइकोन दमाई लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए देखें आज गी वीडियो में आपको ब्लाउज के नेक डिजान के पारें बता रही हूँ और उसके लिए मैंने दीखिए लेस लिए कुछ मेने कपड़ा लिया है तो यह डिजान बहुत संदर बने वाली ये पूरा वीडियो आप देखें तो दीखिए मनें ब्लाउज ब्लाउस का साइज बता देती है थर्टीशिक साइज का ब्लाउस है इसमें मैंने टू इंच मार्जन लिया है आपको यह भी साइज का बनाते हैं टू इंच एश्टा मार्जन लें और देखिए सोल्डर मैंने 7 इंच लिया है मुड़े मैंने 7.5 इंच लिया है और अभी आपको नेक डियान के बारें बता रही है तो देखिए सोल्डर से पहले हम मार्किंग कर लेते हैं तो यह फोर इंच लेले सोल्डर से फोर इंच से लेके जितना डीप आपको चाहिए उ और डीप पहनना चाहते हैं तो डीप भी कर सकते हैं यह box बना लिए और अभी उपर का नर्ख लेते, तो देखि उपर का 3 inches ले रहे हैं, यह भी इक box बना लेते आपया यहा पार नी। और यहां पर 1.5 inch की उलाई दे देते यह हमारा ऊपर का नर्ख रएगा, यह यहां पर हम वाँ इंच लेते हैं जब एस तरह से लाइन डो करopeड देदे हैं अभी जो यह पार्ट बचेगा इस में हम डियां डालने वाले हैं तहरा मुजँ यह थोड़ा सा ब्राउड आएगा और यहां से इसकी हल्की सी गुलाई कर देंगे अभी इसको यहां पर जैसे यह थोड़ा सा इस तरह से आ रहा है टेड़ा सा इस तरह से सीधा सा इसके उलाई कर दें सेम डाट वो कट कर लेते हैं तो दिखी मैंने कट कर दिया है अभी जो यह डाफ्ट इनकला है इसमें आप चाहें तो केंबा स्नेक पट्टी लगा सकते हैं मैं डायरेक्ट इसको पलट दूंगे और इसकी ओपनिंग जो है फ्रेंट में है तो आभी सिनने का तरीका बताती हू ब्लाउस को इस तरह से सीधा रख लेंगे इसकी बाद जो हमारा लाइनिंग का डाफ्ट है इसको इस तरह से सेट कर लें set करने कि बाद जो हमारा center का neck है इसको यहां से यहां तक stitch कर देंगे और फिर neck को cut कर देंगे cut कर कर इसको पलट देंगे और फिर इसको lining के साथ पूरा stitch कर देगे जो उपर आता के उसका तो दीखे 2.5 inch चोड़ा और 2.5 inch लंबा चावपूर पीस है और इस पीस की हम डिजाइन इस तरह से देंगे क्रॉस में फोल्ड करेंगे और फिर यहां पर और दीखे इस तरह से फोल्ड करके एक ट्रेंगल जैसे हम यह डिजाइन बना लेंगे तो इसी तरह में सारी कर दिया है और इस ने को कट कर देते हैं और इसमें बीच-बीच में कट देंगे इसको पलट देंगे अब यहां से लाइनिंग को बाहर की साइड निकाल देते हैं तो दीखी मैंने पलट दिया है अभी हम नेक में यहां से यहां तक इस्टिच डाल देते हैं और इसको लाइनिंग के साथ पूरा सेट कर देते हैं उसकी वज़े उपर का नेक इसको भी कट कर देंगे तो दीखी मैंने पूरा लाइनिंग के साथ इस्टिच कर दिया है नेक में कट कर दिया है और नेक के लिए मैंने क्रॉस में पट्टी कट की हैं और इनको यहां पर लगागी इसकी फिनिशिंग दे दूने तो दीखी मैंने नेक के फिनिशिंग दे दिये और यहां पर हमें इस तरह से तुर्पाई कर देंगे और दीखी जैसे मैंने यह डिजाइन बताए थी मैंने इसी तरह सारी डिजाइन है बना दिए और भी इन डिजाइनों को अटेच करते हैं तो दीखी जो डिजाइन है हम यहां से पूरे नेक में अटेच नहीं करेंगे इस कौने से लेके और इस कौने तक ही अटेच करेंगे तो इस तरह से अटेच करेंगे इन जानों को यहां पर यह पूरे नेक की नीचे की सेथ में इसमें गैब भी नहीं देना है, एकदम पास-पास में हम इनको इस्टेच करते जाएंगे, यह इसी तरह में जाएंगे, अटेच कर लेती हूँ, तो दीखी मैंने यहां से लेके पूरा यहां तक अटेच कर दिया है, और जो मैंने लेस ले थी, उस लेस को भी इस्टेच करते हैं, तो दीखी कि जो लेस ली है मैंने, एक तो मैं इसमें बोट नेक में लगाऊंगी, और दूसरी लेस हमारी यहां से इस नेक से आएगी, इस यहां तक नेक में और उसके बाद जैसे नॉर्मल फिनिशिंग देते हैं आप यहां पर बटन लगा सकते हैं या कोई भी फूल बना के लगा सकते हैं और लेटकन भी लगा सकते हैं सो के लिए तो मैं पहले ऐसा टेज कर लेती हूँ तो देखी ये लेस मैंने पूरे यहां से यहां तक स्टिच कर दी थी उपर के नेक में भी स्टिच कर दी और देखी मैंने ये कपड़े का एक फ्लावर बनाया है और इसमें एक बटन लगा दी है और ये मैंने सो के लिए सिर्फ डोरी बनाई है और आप ये इस्टोन लिए है मैंने तो यहां पर इस्टेच कर सकते हैं और फेबरियो ग्लू से चिपका भी सकते हैं अगर आपको बैस इस्टोन नहीं तो यहां पर एक एक मोती भी लगा सकते हैं तो आप देख सकते हैं कितना सुन्दर लुका रहा है ब्लाउज का, तो आप इसासन तरीकी से सुन्दर सी ब्लाउज की बैकनिक लिए बना सकते हैं दोस्तों मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंदाया हुगा वीडियो को सेर करें, लाइक करें, चैनल सबस्क्राइब करें, थैंक यू